Hello friends, welcome to the success Kendra. Friends देखिए, बिहार पुलिस इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पदों पर जो वैकेंसी आई हुई थी, यानी कि Bihar Police Constable इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पोस्ट पर जो वैकेंसी आई हुई थी, जिसका फिर से एग्ज़ाम जो है Bihar police constable re exam जो है ये फिर से सात अगस्त, ग्यारह अगस्त, अठारह अगस्त, इक्कीस अगस्त, पच्चीस अगस्त और अट्ठाईस अगस्त 2024 को लिया जा रहा है। फ्रेंड्स उसके लिए देखिए आज इस सेशन में हम लोग पूरा फुल प्रैक्टिस सेट, जी हाँ friends, full length practice set, यानी कि जिस प्रकार से आपके एग्जाम बिहार पुलिस के एग्जाम में सौ प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक उसी प्रकार के प्रश्नों को जो है हम लोग जो नया सिलेबस दिया गया है, बदलता हुआ जो नया पैटर्न है, उस पर आधारित हम लोग full practice set for Bihar police exam 2024 के लिए डिस्कस करेंगे। और देखिए ये ज्ञान बिंदु जीएस एकेडमी का बिल्कुल नया सेट है, परीक्षा स्पेशल या सीरीज है। फ्रेंड्स चैनल से जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बगल में बेल आइकन है, घंटी का निशान है, उसको भी ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी बिहार पुलिस इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पोस्ट से संबंधित कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग सेशन आज का स्टार्ट करते हैं। एक बार सभी लोग प्लीज़ सेशन को लाइक कर दीजिए और इस सेशन का लिंक जो है फटाफट किसी भी एक ग्रुप में जहां कहीं भी आप हैं वहां पर इसको शेयर कर दीजिए। चलिए सभी लोग एक बार सेशन को लाइक कर दीजिए फ्रेंड्स। अब हम लोग सेशन आज का स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, जैसे मैंने आपको बताया है कि इस सेशन में हम लोग बिहार पुलिस 2024 के लिए फुल लेंथ प्रैक्टिस सेट को डिस्कस करेंगे और यह ज्ञान बिंदु जीएस एकेडमी का बिल्कुल नया प्रैक्टिस सेट है बिहार पुलिस 2024 के लिए। जो न्यू सिलेबस है उसी पर आधारित है। सेट को पूरा लगाइएगा और आप सभी लोग अपने अपने स्कोर जो है सेशन के एंड में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए थोड़ा सा मैं जूम करता हूं फ्रेंड्स ताकि प्रश्न आपको स्पष्ट रूप से दिखाई दे। हाँ, अब आपको बिल्कुल स्पष्ट दिखाई दे रहा होगा। पहला प्रश्न पढ़िए। देखिए पहला प्रश्न अंग्रेजी का क्वेश्चन है, इंग्लिश का क्वेश्चन है। Choose the correct question tag from the option, ठीक है ना, क्वेश्चन टैग बनाना है। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन क्या है, let us गो, खाली स्थान दिया गया है और यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है। चलिए सब लोग इसका आंसर कमेंट करिए कि राइट आंसर क्या होगा। देखिए अंग्रेजी के प्रश्न, हिंदी के प्रश्न, ठीक है ना, उसके बाद आपके जो जीएस है और जीके है, बिहार स्पेशल के भी प्रश्न पूछे जाते हैं और करंट अफेयर्स का भी प्रश्न पूछा जाता है। बिल्कुल सौ क्वेश्चन है। यहाँ से आप अपना कंप्लीट टेस्ट लगाइए और स्कोर कमेंट करके बताइए। चलिए अब यहाँ पर देखिएगा let us गो, खाली स्थान दिया गया है और यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है, इसका क्वेश्चन टैग बनाना है। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, let plus subject plus verb one, ठीक है ना। तो जब भी आपका let plus subject plus verb one हो, यहाँ पर देखिए लेट सब्जेक्ट और गो क्या है, वर्ब वन है, तो इसका हमेशा क्वेश्चन टैग क्या होगा, इसका क्वेश्चन टैग हमेशा शैल भी होता है। तो option number A right answer हो जाएगा। तो ये आप फॉर्मूला याद रखेंगे, ठीक है ना, let plus subject plus verb one हो तो हमेशा उसका क्वेश्चन टैग शैल भी होता है, ठीक है ना। और देखिए सेंटेंस अगर अफर्मेटिव हो तो क्वेश्चन टैग हमेशा निगेटिव होना चाहिए और निगेटिव सेंटेंस का क्वेश्चन टैग पॉजिटिव होना चाहिए। इस चीज़ को आप जब भी क्वेश्चन टैग बनाइएगा तो आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा दूसरा प्रश्न है कि make the adverb from the word fast, ठीक है ना। बताइए make the adverb, adverb form बताना है किसका, फास्ट का। बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका। चलिए तो देखिए फास्ट अपने आप में क्या है, एडजेक्टिव है, ठीक है ना। फास्ट एडजेक्टिव है और एडवर्ब दोनों है, क्लियर। और इसमें अगर हम एल वाई लगा लेते हैं, अगर इसमें हम एल वाई लगा देते हैं तो फ्रेंड्स इसका एडवर्ब नहीं बनना चाहिए, ठीक है ना। और इस प्रकार से फास्ट का एडवर्ब फास्ट ही होगा, ऐसा नहीं कि फास्टली लगा लीजिएगा तो इसका एडवर्ब नहीं बनेगा। इस प्रकार से फास्ट का एडवर्ब फास्ट ही होगा। तो यहाँ पर देखिए फास्ट दिया गया, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा, ऐसा नहीं फास्टली बना दीजिएगा, ठीक है ना। इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे। चलिए अगर हम फास्टली बनाते हैं F A S T L Y तो ये गलत है, इसीलिए फास्ट ही होगा। चलिए उसके बाद देखिएगा कि ए रिपोर्ट और अकाउंट is an, बताइए किस प्रकार के यह वर्क है, टेक्निकल है, प्रोफेशनल है, इन्फॉर्मेशनल है, या फिर इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ these है। A report is a non fiction account that presents and summarises the facts about the particular event और इशू। अगर हम दूसरे शब्द में बात करें तो रिपोर्ट क्या है, एक तरह का इन्फॉर्मेशनल वर्क है, ठीक है ना। तो यहाँ पर option number C right answer हो जाएगा। ये रिपोर्ट क्या है या अकाउंट एक प्रकार का इन्फॉर्मेशनल वर्क है। चलिए common formats for report writing are, बताइए क्या होगा ये कॉमन फॉर्मेट्स, कॉमन फॉर्मेट्स जो होता है रिपोर्ट राइटिंग के लिए, ये क्या होता है बताइए। तो देखिए जब भी आप रिपोर्ट राइटिंग करेंगे ना तो उसमें क्या होता है, एक टाइटल होता है, एक टेबल होता है और उसमें कंटेंट होता है। यानी कि टाइटल होगा, पहला चीज़ ध्यान रखिएगा, टेबल ऑफ कंटेंट होगा, उसके बाद उसका कुछ ना कुछ समरी होगा, उसका इंट्रोडक्शन होगा, फिर उसका बॉडी होगा, कंक्लूजन होगा, रिकमेंडेशन होगा और फिर मेथड होगा, ठीक है ना। तो ये सारे आपके जो है, आपके जो रिपोर्ट राइटिंग है उसके ये सारे फॉर्मेट्स हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिएगा आपका मेथड है, इंट्रोडक्शन है, जैसे मैंने आपको बताया method, introduction, body, summary, title, table of contents, conclusion, recommendation और मेथड, ठीक है ना। तो यहाँ पर राइट आंसर ए और बी दोनों हो जाएगा। यहाँ पर इन्फॉर्म मैंने नहीं बताया है, इसलिए राइट आंसर इन्फॉर्म नहीं होगा, इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे। देखिए जब भी आप क्या करते हैं, जब भी आप यहाँ पर टाइटल ऑफ रिपोर्ट जो होता है उसमें हमेशा आप टेबल का कंटेंट लिखते हैं, टेबल ऑफ कंटेंट, उसके बाद समरी होता है, इंट्रोडक्शन होता है, बॉडी होता है, फिर यहाँ पर आप कंक्लूजन लिखते हैं, फिर रिकमेंडेशन होता है और फिर मेथड होता है। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे। चलिए उसके बाद देखिएगा कि change the word strength into main verb.
इसको मेन वर्ब में बदलना है। तो देखिए स्ट्रेंथ का मेन वर्ब जो होगा ये आपका क्या होगा, बताइए राइट आंसर क्या होगा इसका। सब लोग इसका आंसर कमेंट करेंगे। तो देखिए इसका मेन वर्ब जो होगा ये स्ट्रेंथेंड होगा, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी राइट आंसर होगा। ये प्रश्न बार बार जो है एग्जाम में पूछा जाता है, तो इसको आप ध्यान रखेंगे, ठीक है ना, इस चीज़ को आप याद रखिएगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा। यहाँ पर बहुत लोग कहेंगे स्ट्रेंथन होगा, लेकिन ये नहीं होगा। ये कब होगा? जब दो व्यक्ति के बीच संबंध जो है आपको मजबूती को दर्शाए तब ये लगेगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिएगा कि चूज द मीनिंगफुल प्रीफिक्स और शब्द दिया गया है बैलेंस, ठीक है ना। तो बैलेंस के पहले शब्द जो प्रीफिक्स होगा वो आपको बताना है। और देखिए फ्रेंड्स, अगर हम बात करते हैं प्रीफिक्स के रूप में, अगर इसमें हम I am का इस्तेमाल करते हैं तो इसका अपोजिट बनाते हैं, ठीक है ना। इसीलिए I am जो होगा यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, इम्बैलेंस, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। अच्छा, पॉसिबल हो तो पॉसिबल का इम्पॉसिबल होता है, I am लगेगा, ठीक है ना, इस चीज़ को आप जानते हैं। प्रॉपर हो तो इम्प्रॉपर लगता है, ठीक है ना, तो ये सब आप ध्यान रख सकते हैं। चलिए देखिए the appropriate synonym of the word achieve is, यहाँ पर देखिए सिनोनिम पूछा गया है, यानी कि सिनोनिम मतलब आपका समान अर्थ बताना है, ठीक है ना। एंटोनिम मतलब उल्टा होता है, तो यहाँ पर अचीव का समान अर्थ आपको बताना है। तो यहाँ पर देखिए अचीव का यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो अचीव मतलब प्राप्त करना, ठीक है ना। तो अटेन यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा, ठीक है ना, अटेन यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा। और एकम्प्लिशमेंट का मतलब उपलब्धि होता है, ठीक है ना। एब्ज्योर का मतलब होता है त्यागना और फिनिक्स का मतलब समाप्त होना है। तो यहाँ पर बी राइट आंसर इसका होगा। अब यहाँ पर देखिए ये यहाँ पर पैसेज दिया गया है और इस पैसेज को पढ़ करके आंसर आपको कमेंट करना है। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि अगर आप पीडीएफ चाहते हैं तो टेलीग्राम से जुड़िए, टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, या फिर आप success kendra क्विज लिख करके सर्च करिए टेलीग्राम पर, मिल जाएगा। और देखिए मैंने आपको 2010 से लेकर के अभी जो एग्जाम हुआ था 2023 में बिहार पुलिस का जो रद्द हो गया था 1 अक्टूबर के दिन, वहाँ तक जितने भी हिस्ट्री के प्रश्न पूछे गए हैं मैंने आपको कवर कराया हुआ है। और अभी जो लेटेस्ट पैटर्न आया हुआ है जिसके अनुसार नाइन्थ टेंथ के प्रश्न पूछे जाएंगे, तो आपको नाइन्थ और टेंथ का मैंने हिस्ट्री एक ही वीडियो में कवर कराया हुआ है। और नाइन्थ क्लास का मैंने आपको ज्योग्राफी कराया हुआ है, जो बिहार परीक्षा, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति का जो बुक है उसी पर। तो एक बार देखिएगा, प्रश्न वहीं से आपको बनेंगे, ठीक है ना। इसको पढ़ करके आप आंसर दीजिएगा। यहाँ पर मैं आपको आंसर बता देता हूँ इसका, ठीक है। चलिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि what type of city is Kathmandu. तो इसको जब आप पढ़ेंगे तो आप आसानी से इसका आंसर आप दे पाइएगा। तो काठमांडू जो है एक religious city with narrow streets यहाँ पर आंसर होगा। उसके बाद चलिए अगला प्रश्न है हमारा कि What does ring with a road imply, तो यहाँ पर जो इसका राइट आंसर होगा ये it implies road around the dome, ठीक है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी इसका राइट आंसर होगा। चलिए अब यहाँ पर देखिए हिंदी स्टार्ट होता है, हर्ष शब्द के लिए उपयुक्त विलोम का चयन करना है, विलोम शब्द बताना है हर्ष का, तो हर्ष का उल्टा क्या होगा, विषाद हो जाता है ना, तो यहाँ पर देखिए विषाद ऑप्शन बी में दिया गया है, ठीक है, विषाद होगा। हर्ष का मतलब खुशी प्रसन्नता होता है और विषाद का अर्थ दुख कष्ट होता है, ठीक है। अच्छा, दुख का विलोम सुख होता है, वेदना का विलोम अगर पूछेगा वेदना का, तो वेदना का विलोम क्या होगा, प्रेम होगा, ठीक है ना, इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे। चलिए अवयव कितने प्रकार के होते हैं, अवयव जो होते हैं ये कितने प्रकार के होते हैं, अवयव चार प्रकार के होते हैं, अवयव के चार भेद होते हैं, ठीक है ना, कितने भेद होते हैं, चार भेद होते हैं। कौन कौन से, क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और विस्मयादि बोधक, ठीक है। और अवयव को अविकारी शब्द भी कहा जाता है, ये चीज़ आप जानते हैं, अवयव को अविकारी शब्द भी कहा जाता है, इसे भी आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि सूरज निकला और पक्षी बोलने लगे, वाक्य में कौन सा पद समुच्चय बोधक शब्द है, बताइए। सूरज निकला और पक्षी बोलने लगे, इस वाक्य में, ठीक है, कौन सा पद समुच्चय बोधक है। तो समुच्चय बोधक दो शब्द या वाक्यों को जोड़ने वाला जो संयोजक शब्द होता है उसी को समुच्चय बोधक अवयव हम लोग कहते हैं। अभी मैंने अवयव को बताया था आपको, ठीक है ना, समुच्चय बोधक, संबंध बोधक, क्रिया विशेषण और विस्मयादि बोधक। तो यहाँ पर जोड़ कौन रहा है, सूरज निकला और पक्षी बोलने लगे, तो और जोड़ रहा है यहाँ पर, इसीलिए और यहाँ पर राइट आंसर होगा। अच्छा, अविकारी शब्द कौन है, तो अभी आपको जस्ट मैंने बताया है कि जो आपका अवयव होता है ना, अवयव को अविकारी शब्द भी कहा जाता है। चलिए, इसीलिए मैंने बताया था कि जो भी मैं बोलूँगा उसको ध्यानपूर्वक सुनिएगा। देखिए, अरे जरा इधर तो आ, वाक्य में कौन सा अवयव है, अरे क्या है ये, आप आसानी से बता पाएंगे कि अरे जो है ये क्या है। तो अरे जो है फ्रेंड्स यह क्या है, विस्मयादि बोधक है, ठीक है ना, इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा। अरे, ठीक है ना, वाह तुमने तो कमाल कर दिया, वाह शब्द जो है ये विस्मयादि है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी इसका राइट आंसर होगा। चलिए उसके बाद देखिएगा कि सिक्का बदल गया कहानी के लेखक कौन है। सिक्का बदल गया ये कहानी जो है इसके लेखक कौन है, तो फ्रेंड्स कृष्णा सोबती हैं, ठीक है, याद रखिएगा। उसके बाद देखिएगा कि ग्रेंगिन, देखिए ग्रेंगिन कहानी का अन्य नाम क्या है, ग्रेंगिन कहानी का अन्य नाम क्या है, तो देखिए ग्रेंग्रीन कहानी का अन्य नाम जो है ये क्या है, तो फ्रेंड्स ये आपका रोज है, ठीक है ना, रोज है, ठीक है, याद रखिएगा रोज है, ठीक है। चलिए रोज है।
चलिए उसके बाद देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सर्वप्रथम, अब यहाँ से आपका जीके जीएस का क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है, ध्यान से बनाइएगा कि सर्वप्रथम किसने संविधान निर्माण हेतु वयस्क मताधिकार की बात कही थी। एनसीईआरटी जो मैंने कराया हुआ है क्लास नाइन टेंथ का हिस्ट्री, जो आपका जो टॉपिक दिया गया ना सिलेबस में, सारे वही चैप्टर के प्रश्न हैं, आप जा कर के देखिए, ठीक है ना। चलिए तो सर्वप्रथम किसने संविधान निर्माण हेतु वयस्क मताधिकार की बात कही थी? तो फ्रेंड्स ये कहा था किसने? जवाहरलाल नेहरू ने। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए राइट आंसर हो जाएगा। 1935 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा संविधान सभा के निर्माण की आधिकारिक मांग के बाद 1938 में 1938 में जो है पंडित जवाहरलाल नेहरू ने भारत के संविधान निर्माण हेतु वयस्क मताधिकार की बात कही थी, ठीक है ना। तो जो भी मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ उसको ध्यान से सुन लीजिएगा। चलिए उसके बाद देखिएगा कि जम्मू और कश्मीर पुनर्गठन विधेयक 2019 को राज्यसभा और लोकसभा, देखिए राज्यसभा और लोकसभा से क्रमशः कब मंजूरी मिली थी। अब यहाँ पर देखिए राज्यसभा और लोकसभा से कब मंजूरी मिली थी जम्मू कश्मीर पुनर्गठन विधेयक 2019 को। चलिए सब लोग इसका आंसर कमेंट करिएगा, ध्यानपूर्वक पढ़िएगा, पहले राज्यसभा फिर लोकसभा बताना है। तो देखिए फ्रेंड्स राज्यसभा से 5 अगस्त को और लोकसभा से 6 अगस्त को मंजूरी मिली थी, ठीक है, याद रहेगा आपको। Option number D right answer हो जाएगा। और देखिए 9 अगस्त 2019 को, 9 अगस्त, ये सब 2019 की घटना है, ठीक है ना। 9 अगस्त 2019 को जो है 5 अगस्त 2019 को राज्यसभा से और 6 अगस्त 2019 को राज्यसभा से मंजूरी मिली थी। फिर 9 अगस्त 2019 को राष्ट्रपति की स्वीकृति भी प्राप्त हुई थी, ठीक है। और इसके बाद जम्मू कश्मीर राज्य को दो केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर और लद्दाख में पुनर्गठित करने का प्रावधान किया गया, ये चीज़ आपको जानते हैं। चलिए उसके बाद देखिएगा कि भारत में जनहित याचिका के जनक माने जाते हैं। भारत में जनहित याचिका के जनक कौन माने जाते हैं, बताइए राइट आंसर। तो फ्रेंड्स ये पीएन भगवती को माना जाता है। यहाँ पर देखिए पीएन भगवती ऑप्शन में आप देख सकते हैं, ऑप्शन नंबर सी में है, पीएन भगवती को माना जाता है। भारत में न्यायिक सक्रियता की अवधारणा का विकास 1980 के दशक में जो जस्टिस पीएन भगवती थे, नाम याद रखिएगा PN Bhagwati, B R Krishna Iyer और चिनप्पा रेड्डी, ठीक है ना। और एक और नाम याद रखिएगा डी ए देसाई। तो ये चार नाम हो गया, PN Bhagwati, B R Krishna Iyer, Chinnappa Reddy और डी ए देसाई के प्रयास से हुआ था, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये आप निश्चित रूप से याद रखिएगा। और न्यायिक सक्रियता की अवधारणा का विकास पहली बार किस देश में हुआ था, तो ये भी आप याद रखिएगा, पहली बार न्यायिक सक्रियता की अवधारणा का विकास अमेरिका में हुआ था, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रीय ध्वज के सम्मान की बात कही गई है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रीय ध्वज के सम्मान की बात कही गई है, बताएंगे। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए ये जो आपका आर्टिकल 51 क का क है, 51 क का क जो है इसी में राष्ट्रध्वज के सम्मान की बात कही गई है और इससे संबंधित निर्देश भारतीय ध्वज संहिता 2002 में शामिल है। भारतीय ध्वज ध्वज संहिता 2002 में शामिल है और भारतीय संविधान, राष्ट्रगीत, राष्ट्रध्वज इत्यादि के अपमान पर रोक लगाता है, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर ए बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा। अच्छा, ये प्रश्न देखिएगा कि जब पॉकेट वीटो का प्रयोग भारतीय डाक संशोधन विधेयक के संदर्भ में किस राष्ट्रपति ने किया था। अच्छा, प्रश्न दो तरीके से बनता है, पहले आप इसका आंसर कमेंट करिए, फिर मैं आपको बताता हूँ कि प्रश्न और क्या बनेगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ज्ञानी जैल सिंह ने किया था। ज्ञानी जैल सिंह उस उस समय राष्ट्रपति थे। प्रश्न बनेगा कि ज्ञानी जैल सिंह ने, अब दूसरा तरीका से प्रश्न बनेगा, मैं बता रहा हूँ, ज्ञानी जैल सिंह ने जो है पॉकेट वीटो का प्रयोग किसके लिए किया था? तो याद रखिएगा भारतीय डाक संशोधन विधेयक के लिए किया था, ठीक है ना। और एक तो प्रश्न ये हो गया, और किसके लिए किया था? तो भारतीय डाक संशोधन विधेयक के लिए किया था, ठीक है। 1986 में, 1986 में जो है राष्ट्रपति थे ज्ञानी जैल सिंह, उस समय उन्हीं के द्वारा जो है जेबी पॉकेट वीटो का प्रयोग भारतीय डाक संशोधन विधेयक के संदर्भ में किया गया था। चलिए देखिए, प्रथम विश्व हिंदी दिवस कब मनाया गया था, मतलब कहाँ मनाया गया था? तो देखिए, विश्व हिंदी दिवस मनाया कब जाता है? तो ये चीज़ आपको याद रखना है, 10 जनवरी के दिन। विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी के दिन मनाया जाता है। और ये पहला जो मनाया गया था, ये मनाया गया था आपको 1975 में 10 जनवरी के दिन, ठीक है। चूँकि 10 जनवरी के दिन मनाया जाता है तो 1975 में महाराष्ट्र के नागपुर में प्रथम विश्व हिंदी दिवस मनाया गया था। और 2006 से जो है प्रतिवर्ष, 2006 से प्रतिवर्ष 10 जनवरी के दिन विश्व हिंदी दिवस मनाए जाने की घोषणा किया गया था। चलिए उसके बाद देखिएगा कि राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा का संकल्प प्रत्येक सदन द्वारा पारित होना आवश्यक होता है। बताइए, ऑप्शन पढ़िए ध्यानपूर्वक और फिर आंसर कमेंट करिए। राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा का संकल्प प्रत्येक सदन द्वारा पारित होना आवश्यक होता है। देखिए, हम लोग डेढ़ घंटे दो घंटे में सेट कंप्लीट नहीं करेंगे, इतना समय मत बर्बाद करिए, अब समय आपके पास नहीं है। हम लोग एक घंटे के अंदर प्रयास करेंगे, ठीक है। 45 मिनट 50 मिनट का जो है करीब में इसको हम लोग ख़त्म करेंगे, ठीक है। और दो तीन वीडियो आपको रोज़ उपलब्ध करवाए जाएंगे, पूरा तरीका से रिवीजन करिए, बेस्ट कंटेंट मिलेगा आपको। चलिए, बस आपको एक काम करना है फ्रेंड्स, आप शेयर ज़रूर करिएगा और लाइक करिएगा, क्योंकि आपका लाइक he हमें मोटिवेट करता है। तो यहाँ पर देखिएगा इसका करेक्ट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, तो आप देख सकते हैं कि उस सदन की कुल संख्या का, उस सदन की कुल संख्या का बहुमत तथा उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्य के दो बटा तीन बहुमत के द्वारा, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिए, किस अनुच्छेद के तहत संचित निधि में से राज्य को अनुदान यानी कि सहायता दी जानी चाहिए। किस अनुच्छेद के तहत जो संचित निधि है उसमें से राज्य को अनुदान या फिर सहायता देनी चाहिए। तो देखिए फ्रेंड्स, यह आपका अनुच्छेद कौन सा है, तो अनुच्छेद 275 के तहत, ठीक है ना, अनुच्छेद 275 के तहत। अब यहाँ पर देखिए अनुच्छेद एक है और अनुच्छेद दो सौ अस्सी दो है, ठीक है ना। अनुच्छेद दो सौ अस्सी एक और अनुच्छेद दो सौ अस्सी दो वित्त आयोग के अध्यक्ष, सदस्य एवं उनके अर्हताएं से संबंधित हैं, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। यहाँ पर इसका option number C right answer होगा। उसके बाद देखिएगा कि डाक पत्र के माध्यम से मताधिकार प्रयोग करने की सुविधा देना क्या कहलाता है, डाक पत्र के माध्यम से, और बड़ा चर्चा में रहा था, ठीक है ना। पोस्टल बैलेट आपने सुना होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए option number B right answer हो जाएगा, पोस्टल बैलेट, ठीक है। चूंकि करंट का क्वेश्चन बन सकता है इसीलिए ध्यान रखिएगा। भारत के राज्य चिन्ह के दोनों ओर पशु कौन से हैं? भारत के राज्य चिन्ह के दोनों ओर बताइए। तो देखिए पट्टी जो है ना, उसका पट्टी के मध्य में उभरी हुई नक्काशीदार में धर्म चक्र है और उसके दाईं ओर एक सांड है और बाईं ओर एक घोड़ा है। दाईं ओर एक सांड है और बाईं ओर एक घोड़ा है, ठीक है। भारत का राज्य चिन्ह सारनाथ स्थित अशोक के सिंह स्तंभ की अनुकृति है और मूल स्तंभ में शीर्ष पर चार सिंह हैं, ठीक है ना। शीर्ष पर चार शेर हैं, याद रखिएगा, जो एक तरफ एक दूसरे के तरफ जो है पीठ किए हुए हैं। और इसके नीचे जो घंटे का आकार का पद्म है उसके ऊपर उभरी हुई नक्काशीदार में एक घोड़ा, ठीक है, चौकड़ी भरता हुआ हाथी, सांड और सिंह है। तो कितने पशु हो गए? घोड़ा, हाथी, सांड और सिंह। तो ये चार पशु हैं, याद रखिएगा, प्रश्न ये भी बन सकता है, ठीक है। चलिए, निम्नलिखित में से किस फसल में सर्वाधिक तेल की मात्रा होती है? सर्वाधिक तेल की मात्रा होती है, बताइए राइट आंसर क्या होगा। और भारत सरकार के द्वारा 26 जनवरी 1950 को यह अपनाया गया था राज्य चिन्ह, ठीक है। तो देखिए इसमें से सबसे ज़्यादा तेल की मात्रा जो है पाई जाती है किसमें? सोयाबीन में, ठीक है ना। सोयाबीन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। सोयाबीन प्रोटीन मिलता है इसमें, ध्यान रखिएगा। चलिए, भेड़ से ऊन उतारने की सबसे उपयुक्त मौसम कब होता है? भेड़ से ऊन उतारने की सबसे उपयुक्त मौसम जो है ये कब होता है? तो बसंत का मौसम होता है, जो सर्दी के बाद आता है बसंत का मौसम, उसी में, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिएगा राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? सर्दी के बाद जो बसंत का मौसम होता है उसमें, ठीक है। उसके बाद देखिएगा कि वाष्प उत्सर्जन के लिए, देखिए वाष्प उत्सर्जन के लिए पौधे की निम्नलिखित संरचनाओं में से कौन जिम्मेदार है? वाष्प उत्सर्जन के लिए, ठीक है, वाष्प उत्सर्जन के लिए कौन सा इसमें से जो है संरचना जिम्मेदार है? देखिए वाष्प उत्सर्जन की बात करते हैं तो यह एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें पौधे के रंध्रों द्वारा वाष्प के रूप में अतिरिक्त पानी निकलता है। तो ये जिम्मेवार रंध्र है, ठीक है, याद रखिएगा। अच्छा, ऑक्सीजनोमीटर जो है इसका अनुप्रयोग करते हैं, प्रयोग करते हैं ऑक्सीजनोमीटर का। सिंपल सा क्वेश्चन है, ऑक्सीजनोमीटर पौधे की वृद्धि को मापने के लिए एक उपकरण है। तो यहाँ पर देखिएगा पौधे की वृद्धि राइट आंसर हो जाएगा, कहाँ पर? वृद्धि दर नापने के लिए। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
चलिए उसके बाद देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से कौन मानव जाति जीवोम का एक उदाहरण है? निम्न में से कौन मानव जाति जीवोम का एक इसमें से उदाहरण है, बताइए। तो इसमें से राइट आंसर आपका कौन सा हो जाएगा? फसली भूमि, ठीक है ना। फसली भूमि मानवजनित जीवोम का एक उदाहरण है। मानवजनित जीवोम को एंथ्रोम्स या मानव जीवोम के रूप में भी जाना जाता है, इसको एंथ्रोम्स भी कहा जाता है, ठीक है ना। इस तरह से अगर एंथ्रोम्स लिखा रहे, एंथ्रोम्स, तो भी आप याद रखिएगा, ठीक है। एंथ्रोम्स या मानव जीवोम के रूप में भी जाना जाता है। अगर यहाँ पर मानव जनित जीवोम ना देख करके एंथ्रो एंथ्रोम्स रहेगा तो भी आप याद रखिएगा। चलिए उसके बाद देखिएगा कि भूख लगने पर कोई व्यक्ति सर्वप्रथम उपयोग करता है अपनी किसका? तो भूख लगने पर किसका जो है सबसे पहले उपयोग करेगा? जो शरीर का जो संचित ग्लाइकोजन होता है ना, ग्लाइकोजन, और ग्लाइकोजन जो है व्यक्ति के शरीर के अंदर लीवर में, यकृत में जमा होता है, उसी ग्लाइकोजन का प्रयोग करता है, ठीक है ना। इस चीज़ को आप याद रखिएगा, लीवर में जमा होता है ग्लाइकोजन। देखिए शुष्का शुष्कासी ऐसा कुछ नाम है इसका, आपने पढ़ा होगा, ये विटामिन ए की कमी से होता है, ठीक है ना। शुष्का छिकोप ऐसा कुछ नाम है, ठीक है। रतौंधी और शुष्का छिकोप ये रोग है, ये विटामिन ए की कमी से होता है। मैं शायद सीधे बता देता हूँ, रतौंधी, ठीक है। विटामिन ए का रासायनिक नाम याद रखिएगा रेटिनॉल होता है, ठीक है। विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड होता है और इसकी कमी से स्कर्वी होता है। उसके बाद देखिए विटामिन अगर हम बात करते हैं के में, तो विटामिन के की कमी से रक्त का थक्का नहीं बनता है, ठीक है। ये सब आप याद रखिएगा। चलिए उसके बाद चलिए थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन यहाँ पर है कि देखिए अब प्रश्न पढ़िएगा, मेईबोमियन ग्रंथि, हो सकता है नया मिले आपको, मेईबोमियन ग्रंथि किसमें स्थित होती है? मेईबोमियन ग्रंथि जो है ये किसमें स्थित होती है, बताएंगे सब लोग, आंसर कमेंट करिए। मेईबोमियन ग्रंथि किसमें स्थित होती है? तो फ्रेंड्स ये आँख की ग्रंथि है। मेईबोमियन ग्रंथि आँख में आपके जो टार्सल प्लेट है ना, टार्सल प्लेट याद रखिएगा, आँख में जो टार्सल प्लेट है उसी के अंदर पलक के किनारों के साथ वसामय ग्रंथियां हैं, ठीक है, इस चीज़ को आप याद रखिएगा। और ये मेइबम का उत्पादन करते हैं, ये किसका? ये मेइबम का उत्पादन करते हैं, मेइबम का उत्पादन करते हैं, ठीक है, मेइबम का उत्पादन करते हैं। और एक तैलीय पदार्थ जो आंख की आंसू फिल्म के वाष्पीकरण को रोकता है, ठीक है, मेइबम। चलिए उसके बाद देखिएगा तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? आंख हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि श्वेत प्लेग, ठीक है ना, श्वेत प्लेग को आमतौर पर किस नाम से जाना जाता है? श्वेत प्लेग को तो फ्रेंड्स इसको जाना जाता है आपके क्षय रोग के नाम से। क्षय रोग यानी कि इसको तपेदिक भी कहा जाता है, तपेदिक टीबी भी इसको कहा जाता है, टीबी की बीमारी है क्षय रोग, याद रखिएगा, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि बिहार के निम्न में से किस स्थान पर सजावटी ग्रेनाइट पाई जाती है? बिहार के निम्न में से किस स्थान पर सजावटी ग्रेनाइट पाई जाती है? तो देखिए सजावटी ग्रेनाइट जो है ये भागलपुर, बांका, नवादा, इन सब जिलों में पाई जाती हैं। तो भागलपुर, बांका, नवादा, देखिए कहाँ पर दिया गया, भागलपुर, बांका, नवादा ऑप्शन ए में। देखिए बिहार के किस जिले में अबरख मूलक मिट्टी पाई जाती है? अबरख मूलक मिट्टी, तो अबरख मूलक मिट्टी जो है आपको पता है कि अबरख उत्पादन बिहार के नवादा जिले में होता है, ठीक है। और गया जिला में मुख्य रूप से अबरख का भंडार है, पूछा जाता है। और जमुई, मुंगेर, भागलपुर जिलों में भी यह पाया जाता है। तो सबसे पहले तो आप अबरख के लिए गया का नाम याद रखिएगा, ठीक है। और अबरख का उत्पादन बिहार में नवादा जिले में केंद्रित है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा राइट आंसर यहाँ पर नवादा दे रखा है, इसीलिए नवादा यहाँ पर राइट आंसर होगा। देखिए निम्न में से कौन सा एक खनिज लौह अयस्क नहीं है? लौह अयस्क नहीं है। अब यहाँ पर देखिए लौह अयस्क कौन सा इसमें से नहीं है, तो बताइए। तो यहाँ पर देखेंगे तो टीन जो है यह लौह अयस्क नहीं है, ठीक है। लौह अयस्क, मैग्नीज, लौह अयस्क, लौह खनिज की बात करते हैं तो लौह खनिज में आपका लौह अयस्क आएगा, मैग्नीज आएगा, chromium, nickel, chromite, tungsten, cobalt, molybdenum, vanadium, ये सब आता है, ठीक है। और अलौह में कौन सा आएगा? तांबा, एल्युमिनियम, टीन, सीसा, सोना, चांदी, प्लेटिनम, जिंक, अबरख, ये सब आता है, ठीक है। चलिए विश्व में सूती वस्त्र के उत्पादन में प्रथम स्थान जो है किसका है? सूती वस्त्र के उत्पादन में। अच्छा, सूती वस्त्र से संबंधित कुछ याद रखिएगा। देखिए फ्रेंड्स, सूती वस्त्र की जो मिल है इसकी स्थापना आपके 1818 में जो है, 1818 में ये फोर्ट ग्लस्टर जगह है, फोर्ट ग्लस्टर कोलकाता में, फोर्ट ग्लस्टर में किया गया था 1818 में। फिर उसके बाद आधुनिक तरीके से अठारह सौ चौवन में बम्बई में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है। और यहाँ पर विश्व में सूती वस्त्र के उत्पादन में प्रथम स्थान पूछा गया है किस देश का है, तो ये चीन का है, ठीक है। चलिए चाइना यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलिए, और शंघाई शहर जो है चीन का, चीन का शंघाई शहर, उसको चीन का मैनचेस्टर कहा जाता है, चीन का मैनचेस्टर शंघाई को कहा जाता है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि तकनीक, ठीक है ना, जीपीएस असत्य मिलान का चयन करें, बताइए। यहाँ पर असत्य मिलान का चयन करना है। यहाँ पर देखेंगे आप ग्लोनास, तो ये असत्य है, चीन नहीं होगा, ठीक है ना। ग्लोनास जापान की एक जीपीएस प्रणाली है, ठीक है ना, ये चीन की नहीं जापान की एक आपकी जीपीएस प्रणाली है, ठीक है। भारत का देखिए I R N S S Galileo यूरोपीय यूनियन का, Q Z S S Japan का, ठीक है। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिएगा कि ह्रासमान जनसंख्या का पिरामिड निम्न में से कौन सा होता है? ह्रासमान जनसंख्या का पिरामिड जो होता है बताइए। तो फ्रेंड्स ये आपके नीचे की ओर संकीर्ण तथा शीर्ष शून्याकार होता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा। इसमें से देखिए निम्न जन्म दर और निम्न मृत्यु दर होती है इसमें, ठीक है ना, जनसंख्या ह्रास है। तो इसमें देखिएगा आपका निम्न जन्म दर और निम्न मृत्यु दर होती है, इस प्रकार से किसी भी देशों में जनसंख्या वृद्धि शून्य अथवा ऋणात्मक होती है। देखिए भारत में प्रथम दिया सलाई कारखाने की स्थापना किस वर्ष हुई थी? दिया सलाई कारखाना का स्थापना 1921 में हुआ था गुजरात के अहमदाबाद में, ठीक है ना, 1921 में गुजरात के अहमदाबाद में। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी राइट आंसर होगा। चलिए देखिए पश्चिम मध्य रेलवे का मुख्यालय, अच्छा ये पश्चिम मध्य है, इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है पूर्व मध्य रेलवे का मुख्यालय। पूर्व मध्य रेलवे का, जो लोग पूर्व मध्य के होंगे तो आप देखे होंगे पू म और रे लिखा रहता है, ठीक है ना। जब मैं बच्चा था तो समझता था कि पू म रे इसका मतलब होता क्या है, लेकिन बड़ा हुआ तो समझा कि पूर्व मध्य रेलवे है और पूर्व मध्य का जो आपका मुख्यालय हेडक्वार्टर है ये हाजीपुर में पड़ता है, ठीक है, याद रखिएगा। और यहाँ पर पश्चिम मध्य रेलवे का पूछा गया है, तो देखिए पश्चिम मध्य का जबलपुर में है, ठीक है, जबलपुर यहाँ पर राइट आंसर होगा इसका। चलिए उसके बाद देखिए आधुनिक पद्धति एवं व्यवस्थित ढंग से सर्वप्रथम जनगणना किस देश में हुई थी? आधुनिक पद्धति और व्यवस्थित ढंग से जो है सर्वप्रथम जो है कहाँ पर हुई थी? तो फ्रेंड्स ये सर्वप्रथम स्वीडन में हुआ था, ठीक है, स्वीडन में हुआ था, इस चीज़ को आप याद रखिएगा, स्वीडन में हुआ था। और सर्वप्रथम अमेरिका में 1790 में, अमेरिका में 1790 में दशकीय जनसंख्या जो जनगणना है ये कार्य प्रारंभ हुआ था, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि मिक गैस, अब अंग्रेजी में इसको इस तरह से एम आई सी लिखा रहता है, इसीलिए इसको इस तरह से मिक गैस दे दिया गया है। अब आप आसानी से इसको पकड़ लेंगे, मिक मतलब मिथाइल आइसोसाइनाइड है, मिथाइल आइसोसाइनाइड यहाँ पर दे भी दिया गया, लेकिन अगर इस तरह से एम आई सी लिखेगा और उसका केमिकल फार्मूला पूछ लेगा तो क्या होगा बताइए, इसका रासायनिक सूत्र क्या होगा? तो देखिए इसका रासायनिक सूत्र होता है C H three N C O, C H three N C O, C H three N C O, याद रखिएगा। देखिए निम्न में से किस जहरीली गैस का प्रयोग जो है द्वितीय विश्व युद्ध में रासायनिक हथियार के रूप में किया गया था? दूसरे विश्व युद्ध में रासायनिक हथियार के रूप में। प्रथम विश्व युद्ध में मस्टर्ड गैस का इस्तेमाल किया गया था, दूसरे विश्व युद्ध में ल्यूसाइट का इस्तेमाल किया गया था, ठीक है, ल्यूसाइट का, इस चीज़ को आप ध्यान रखना है, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए उसके बाद देखिएगा कि निम्न में से किसको सर्वप्रथम विलियमसन ने विलियमसन संश्लेषण विधि द्वारा संश्लेषित किया था? किसको सर्वप्रथम विलियमसन ने विलियमसन संश्लेषण विधि के द्वारा संश्लेषित किया था? बहुत ही टफ सेट है, अगर इसमें आप साठ पैंसठ भी ला लेते हैं तो आपकी तैयारी बेहतरीन समझी जाएगी। तो फ्रेंड्स ये डाई इथाइल ईथर था, ठीक है ना, डाई इथाइल ईथर को विलियमसन ने सर्वप्रथम विलियमसन संश्लेषण विधि के द्वारा संश्लेषित किया था। चलिए निम्न में से देखिए किसे पैराफिन भी कहा जाता है, तो पैराफिन सिंपल सा क्वेश्चन है, पैराफिन किसको कहा जाता है इसमें से? देखिए जो संतृप्त हाइड्रोकार्बन है, संतृप्त हाइड्रोकार्बन यानी कि एल्केन उसको पैराफिन भी कहा जाता है, ठीक है ना। पैराफिन का अर्थ होता है अत्यधिक क्रियाशील, लैटिन शब्द है, तो यहाँ पर एल्केन राइट आंसर होगा। उसके बाद देखिए क्रुक्स कांच, क्रुक्स कांच का एक प्रकार है, नाम है क्रुक्स। इसका निर्माण निम्न में से किसके संगठन से होता है? क्रुक्स कांच का। अब यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है, बताइए क्रुक्स कांच का निर्माण संगठन पूछा गया है। तो देखिए क्रुक्स कांच की अगर हम बात करते हैं तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर देखिएगा सेरियम ऑक्साइड और सिलिका, ठीक है ना, सेरियम ऑक्साइड और सिलिका, ठीक है। और क्रुक्स कांच जो है धूप चश्मों के लेंस के रूप में इसका इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद एक फ्लिंट कांच होता है, एक होता है फ्लिंट कांच। देखिए फ्लिंट कांच की बात करते हैं तो इसका उपयोग विद्युत बल्ब, कैमरा, दूरबीन इन सब में किया जाता है। और इसमें पोटेशियम कार्बोनेट, ठीक है ना, लेड ऑक्साइड और सिलिका होता है, जो कि आप ऑप्शन ए में देख रहे हैं, ठीक है। इस चीज़ को आप याद रखिए। एक क्राउन कांच होता है, क्राउन कांच का इस्तेमाल चश्मों के लेंस में किया जाता है और इसमें potassium oxide, barium, barium oxide और सिलिका होता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। और एक होता है आपका पायरेक्स कांच, बड़ा ही इंपॉर्टेंट है पायरेक्स कांच। पायरेक्स कांच का उपयोग जो होता है ये आप मुझे बताइएगा। और इसमें बेरियम और सोडियम के सिलिकेट होते हैं, यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। देखिए निम्न में से कौन एक समन्यूट्रॉनिक का उदाहरण है? समन्यूट्रॉनिक नाम से ही पता चलता है जिसमें न्यूट्रॉनों की संख्या समान हो उसको हम लोग समन्यूट्रॉनिक कहते हैं। अब इसमें देखिए न्यूट्रॉन की संख्या किसमें समान है, न्यूट्रॉन निकालने का तरीका आपको पता है ना। तो यहाँ पर देखेंगे तो इक्यावन में से तेईस जाएगा तो कितना बचेगा, अट्ठाईस होगा। इसमें से देखिए बावन में से चौबीस जाएगा तो कितना बचेगा, इसमें भी अट्ठाईस होगा। इसमें न्यूट्रॉन बराबर है इसीलिए सम न्यूट्रॉन है, ठीक है। इसमें देखिए आपका नहीं होगा, इसमें से ये अलग अलग है न्यूट्रॉन की संख्या इसमें, तो option number C right answer हो जाएगा। चलिए बीटा कण और अल्फा कण है, ये बीटा कण है, ये अल्फा कण है, इसमें वेग का अनुपात पूछा गया है। बीटा कण और अल्फा कण का वेग का अनुपात। देखिए बीटा कण का वेग जो होता है ना ये अल्फा से अधिक होता है और बीटा कण का वेग अल्फा के कण से नौ गुना होता है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर देखिएगा नौ अनुपात एक होगा, बीटा का कण अल्फा के कण से नौ गुना वेग इसका होता है। निम्न में से किसको नाइट्रोलिम भी कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नाइट्रोलिम किसको कहा जाता है? तो नाइट्रोलिम कहा जाता है किसको? कैल्शियम साइनामाइड को कहा जाता है, ठीक है ना। कैल्शियम साइनामाइड को नाइट्रोलिम भी कहा जाता है, ठीक है, याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इसका उपयोग खाद में किया जाता है, खाद में नाइट्रोलिम का। चलिए उसके बाद देखिएगा टीन की अधिक मात्रा युक्त कांसा को क्या कहते हैं? टीन की अधिक मात्रा युक्त कांसा को क्या कहा जाता है? तो फ्रेंड्स उसको हम लोग कहते हैं श्वेत कांसा, ठीक है ना। क्या कहते हैं? श्वेत कांसा कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। कांसा जो होता है यह टीन और तांबा का मिश्र धातु होता है, इसे भी आप ध्यान रख सकते हैं। चलो उसके बाद देखिएगा कि अर्थव्यवस्था के चतुर्थ क्षेत्र के अंतर्गत आने वाली गतिविधियां कौन सी हैं, बताइए। तृतीय क्षेत्र में तो आपको पता है व्यापार वगैरह आता है, परिवहन, होटल, संचार, ये सब आता है। लेकिन चतुर्थ क्षेत्र में सूचनाओं का संग्रहण, अध्ययन एवं विश्लेषण आता है। म्यूचुअल फंड प्रबंधक आएगा, पोर्टफोलियो का प्रबंधक, सांख्यिकी विद, सॉफ्टवेयर डेवलपर, शोध और अनुसंधान, ये सब आता है। तो यहाँ पर देखिएगा सूचनाओं का संग्रहण याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिए सूचनाओं का संग्रहण, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। सूचनाओं का संग्रहण, अध्ययन, विश्लेषण, म्यूचुअल फंड प्रबंधक, ठीक है, शोध और अनुसंधान, ये सब आता है। देखिए यदि दो वस्तुएं स्थानापन्न यानी कि सब्स्टिट्यूट हैं, जैसे कि चाय और कॉफ़ी, उसके बीच की अनुप्रस्थ लोक लोचशीलता जो है वो होती है, तो वो लोचशीलता जो होती है ये किस प्रकार की होती है? तो ये पॉजिटिव होती है यानी कि धनात्मक होती है। देखिए एक फर्म का संतुलन कब स्थापित होता है, एक फर्म का संतुलन कब स्थापित होता है? तो देखिए फ्रेंड्स, उत्पादन के द्वितीय चरण में एक फर्म का संतुलन होता है, और एक फर्म तब संतुलन में होता है जब उसे अपने उत्पादन स्तर को बदलने यानी कि बढ़ाने या घटाने, जब बदलने की कोई इच्छा नहीं होती है, ठीक है, संतुलन बिंदु पर फर्म अधिकतम लाभ कमाती है। तो यहाँ पर देखिए उत्पादन में द्वितीय चरण में उत्पादन के, देखिए भारत में वित्तीय वर्ष की अवधि क्या है, वित्तीय वर्ष की अवधि क्या है भारत में? तो भारत में एक अप्रैल से इकतीस मार्च होता है वित्तीय वर्ष, एक अप्रैल से इकतीस मार्च। चलिए उसके बाद देखिएगा कि वर्ष 2030 तक विश्व के प्रत्येक देश को सतत विकास लक्ष्यों के तहत कुल कितने लक्ष्य और उद्देश्य को प्राप्त करना है। 2030 तक विश्व के प्रत्येक देश को सतत विकास लक्ष्यों के तहत कुल कितने लक्ष्य और उद्देश्य प्राप्त करने हैं, बताएंगे। राइट आंसर इसका क्या होगा? तो फ्रेंड्स इसमें देखिएगा सत्रह वैश्विक लक्ष्य और एक सौ उनहत्तर उद्देश्य प्राप्त करना है, सत्रह वैश्विक लक्ष्य और एक सौ उनहत्तर उद्देश्य प्राप्त करना है, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि राष्ट्रीय, यहाँ पर देखिएगा आयुष्मान प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के कार्यान्वयन के लिए नोडल एजेंसी कौन सी है? इसमें से नोडल एजेंसी है, तो इसमें से देखिए राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण जो है, एन एच ए जिसको बोलते हैं, राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण जो है यह इसकी नोडल एजेंसी है। आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना सितंबर 2018 में स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया था 2018 में, इसे भी आप ध्यान रखेंगे, ठीक है ना। चलिए स्टैंड अप इंडिया को कब शुरू किया गया था, मतलब किस मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया था? देखिए स्टैंड अप इंडिया की शुरुआत 2016 में हुआ था, 5 अप्रैल के दिन 2016 आप याद रखिएगा, और वित्त मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया था, तो वित्त मंत्रालय होगा। उसके बाद चलिए अगला प्रश्न है कि क्षेत्रीय बैंक में केंद्र सरकार और राज्य सरकार और प्रवर्तक बैंक निवेश करते हैं किस अनुपात में? क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक में, तो इसमें 50% जो होता है ये केंद्र सरकार का होता है, 15% राज्य सरकार का, और 35% जो होता है ये आपका होता है, आ, इसमें जो प्रवर्तक बैंक है उनका। तो पचास, पंद्रह, पैंसठ और पैंतीस, सौ राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन डी हो जाएगा। चलिए अच्छा क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना कब हुई थी? 1975 में किया गया था, ठीक है, याद रखिएगा 1975 में। देखिए लघु पथन यानी कि हम लोग शॉर्ट सर्किट बोलते हैं, उसके समय परिपथ में धारा पर क्या प्रभाव पड़ता है? जब भी शॉर्ट सर्किट होता है ना, उसमें धारा का मान बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, ठीक है, धारा अत्यधिक बढ़ जाएगी, धारा अत्यधिक बढ़ जाती है, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा। देखिए प्रश्न क्या कर रहा है कि सरल आवर्त गति से एक सरल लोलक के लिए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही दिया गया है? चलिए बताइए, सरल आवर्त गति के एक सरल लोलक के लिए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? तो देखिए मध्य स्थिति में गतिज ऊर्जा अधिकतम होती है, ठीक है, ये तो बिल्कुल सही है, मध्य स्थिति में गतिज ऊर्जा अधिकतम होती है और स्थिति ऊर्जा न्यूनतम होती है। तो स्थिति ऊर्जा अधिकतम नहीं होगी, मध्य स्थिति में स्थिति ऊर्जा न्यूनतम होती है, ये भी गलत है। तो ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर होगा, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए उत्प्लावकता निम्न में से क्या है? उत्प्लावकता, तो ये उत्प्लावकता आप जानते हैं ना कि जब भी कोई वस्तु को द्रव में डुबाया जाता है तो ऊपर की तरफ एक बल लगता है, यानी कि ऊर्ध्वमुखी बल होता है यह, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर ऊर्ध्वमुखी राइट आंसर हो जाएगा। आर्किमिडीज का सिद्धांत आपने पढ़ा होगा, आर्किमिडीज ने उत्प्लावन का सिद्धांत दिया था, ठीक है। चलिए, जब किसी वस्तु को किसी तरल में डुबाया जाता है तो तरल उस वस्तु को ऊपर की ओर हमेशा एक बल लगाता है, उसी को उत्प्लावन बल कहते हैं। और उत्प्लावन बल का परिणाम हमेशा तरल के घनत्व पर निर्भर करता है, ठीक है। उत्प्लावन बल का जो परिणाम है हमेशा तरल के घनत्व पर निर्भर करता है। चलिए उसके बाद देखिए निम्न में से कब पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है? पूर्ण आंतरिक परावर्तन कब होगा बताएंगे, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? पूर्ण आंतरिक परावर्तन। देखिए जब प्रकाश हीरे से कांच में जाता है तब होता है, जब प्रकाश हीरे से कांच में जाता है तब पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है, ठीक है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है, इस चीज़ को आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि न्यून तापमापो, न्यून तापमानों का प्रयोग निम्न में से कहाँ पर होता है, बताइए। राइट आंसर क्या होगा? तो अंतरिक्ष यात्रा, चुंबकीय प्रोत्थापन और दूरमिति में होता है, ठीक है। मैक संख्या किसे कहता है? वायुयान की चाल जो है मैक संख्या में मापा जाता है, इस चीज़ को आप याद रखिएगा, ठीक है ना। और मैक संख्या जो होता है वो आपका क्या होता है? तो फ्रेंड्स ये होता है आपका किसी माध्यम में पिंड की चाल और किसी माध्यम में ध्वनि की चाल। इंपॉर्टेंट है मैक संख्या के बारे में। चलिए उसके बाद देखिएगा कि चुंबकीय बल यहाँ पर दिया गया है, एम वन एम टू प्रबलता वाले दो ध्रुवों के बीच की दूरी आर दे रखा है, कितनी होती है बताइए। चुंबकीय बल पूछा गया है, कितनी होती है।
तो फ्रेंड्स ये फार्मूला आप याद रखेंगे, ये वाला फार्मूला आपका राइट आंसर होगा। चलो उसके बाद देखिए अब रीजनिंग का क्वेश्चन आ रहा है, यहाँ से आप पढ़ करके आंसर दे सकते हैं, ठीक है ना। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर दिया जाएगा, आप वहाँ पर जाकर के भी सॉल्व कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिएगा ये प्रश्न कर रहा है कि इसका मतलब है कि बी ए का पति है, इसका मतलब है ए प्लस बी का, कि बी ए का भाई है, इसका मतलब है कि ए बी का पिता है। इसमें समय लगता है इस तरह के प्रश्न में, आप चाहें तो सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको आंसर बता देता हूँ, राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। इस चित्र में पूछा गया है कि कितना त्रिभुज है, इस चित्र में कितना त्रिभुज है, तो काउंट करने पर इसमें आपकी 103 त्रिभुज हैं, ठीक है ना, 103 त्रिभुज हैं। चलिए उसके बाद देख लीजिएगा अगला प्रश्न है हमारा कि यदि ए बी का पुत्र है, बी सी की बहन है, डी बी की माँ है, तो ए और डी के, ए का डी से संबंध क्या है, ये आपसे पूछा जा रहा है, बताएंगे। तो ये नानी है, ठीक है ना, नानी है, ध्यान रखिए। कैसे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ए बी का पुत्र है, ए जो है ये किसका, बी का पुत्र है। उसके बाद बी सी की बहन है, बी सी की बहन है, ठीक है ना, बी जो है ये सी की बहन है। उसके बाद कह रहे हैं कि डी बी की माँ है, ये डी जो है बी की माँ है, तो कह रहे हैं कि ए और डी का संबंध क्या है, तो सिंपल सा बात है, नानी हो जाएगा ना। देखिए उत्तर पूर्व पश्चिम हो जाए, यानी कि जो उत्तर पूर्व है नॉर्थ ईस्ट है वो पश्चिम हो जाए और दक्षिण पूर्व उत्तर हो जाए और पश्चिम उत्तर दक्षिण हो जाए, तो पश्चिम को क्या कहेंगे हम, तो क्या कहेंगे इसको फ्रेंड्स, इसको उत्तर पूर्व कहेंगे, ठीक है ना। आप इसको बना सकते हैं आसानी से। देखिए इस प्रश्न में जो है दर्पण ज्ञात, मतलब चित्र का दर्पण ज्ञात करना है, दर्पण चित्र कौन सा होगा, ये वाला इमेज यहाँ पर जो है दिखाया जा रहा है, तो कौन से इमेज दर्पण पर बनेगा, बहुत ही आसान प्रश्न होता है <laughs> बताइए। तो यहाँ पर ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर आपको दिक्कत है ना तो क्या करिए ना, इसका तरीका मैं बता रहा हूँ, आप कॉपी पर जो आपका रफ क्वेश्चन पेपर मिलेगा ना उस पर इस तरह का चित्र बना लीजिएगा और उसको उलट के देख लीजिएगा कि कैसा चित्र बन रहा है, बना के ज़रा देखिए, ये वाला आएगा। चलो उसके बाद देखिएगा कि गुप्त काल की प्रमुख पुस्तक योगाचार के लेखक कौन है। गुप्त काल की जो योगाचार है उसके लेखक कौन है, तो योगाचार के लेखक जो हैं ये असंग है, ठीक है ना, असंग यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा असंग हो जाएगा। सूर्य सिद्धांत आर्यभट्ट का है, याद रखिएगा सूर्य सिद्धांत आर्यभट्ट का है, ठीक है। चलिए देखिए किस शासक ने नव साहसाक अर्थात नव विक्रमादित्य की पदवी धारण किया था, नव साहसाक अर्थात नव विक्रमादित्य की पदवी धारण किया था किस शासक ने, तो फ्रेंड्स यह शासक कौन था, तो यह राजा भोज था, राजा भोज था, याद रखिएगा पर, परमार वंश का सबसे यशस्वी राजा था, ठीक है।
इस चीज़ को आप याद रखिएगा। और उदयपुर प्रशस्ति के अनुसार उसने तुर्कों को पराजित किया और उसने नवसाहसक की पदवी धारण किया था। ठीक है, चलिए, तो परमार वंश से था, परमार वंश का संस्थापक उपेंद्र राज था, इसे भी आप याद रखेंगे, उपेंद्र राज या कृष्ण राज था। परमार वंश की राजधानी उज्जैन हुआ करते थे। धनुष किसका प्रतीक चिन्ह था? धनुष जो था ये किसका प्रतीक चिन्ह था? अब यहाँ पर देखिए, धनुष जो था सबसे पहले बता देता हूँ आपका, ये चेरों का प्रतीक चिन्ह था। ठीक है, धनुष चेरों का प्रतीक चिन्ह था। ठीक है, चोल शासकों का प्रतीक चिन्ह क्या था? तो चोल शासकों का बाघ था, चोल शासकों का बाघ था। ठीक है, याद रखिएगा, चोल शासकों का बाघ था। पांड्य शासकों का क्या था? तो पांड्य शासकों का मछली था। चोल, चेर और पांड्य, ये आपको याद होगा। ठीक है, चलिए उसके बाद देखिएगा कि बिहार के मनेर में स्थित शाह दौलत का मकबरा किस सूबेदार ने बनवाया था? शाह दौलत का मकबरा कहाँ पर है? तो बिहार के मनेर में। इस तरह से भी आप प्रश्न याद रखिएगा, इब्राहिम खान ने बनवाया था, ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। देखिएगा पाल काल में श्रीनगर युक्त किसे कहा जाता है, बताइए। तो फ्रेंड्स ये कहा जाता है आपका मगध को, ठीक है ना, मगध को कहा जाता है। ठीक है, याद रखिएगा, मगध को कहा जाता है। चलिए, पाल वंश की स्थापना गोपाल ने किया था, ये आपको भी पता होगा। देखिए ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन की स्थापना कब हुई थी? ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन की स्थापना कब हुई थी बताएंगे। ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन की स्थापना तो अठारह सौ इक्यावन में हुई थी। अठारह सौ इक्यावन में जो है ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन की स्थापना कहाँ पर हुई थी? कलकत्ता में, राधा केंद्र राधाकांत देव ने किया था। ठीक है, अठारह सौ पचहत्तर में जो है इंडियन लीग और अठारह सौ छिहत्तर में इंडियन एसोसिएशन की स्थापना हुई थी। अठारह सौ छिहत्तर में इंडियन एसोसिएशन की, ठीक है ना, और ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन की अठारह सौ इक्यावन में। देखिए गांधी जी को किसने सावधान किया था कि मुस्लिम धार्मिक नेताओं और उनके अनुयायियों के कट्टरपन को प्रोत्साहित न करें? किसने जो है गांधी जी को सचेत किया था, सावधान किया था? तो फ्रेंड्स ये किसने किया था? ये किया था मोहम्मद अली जिन्ना जी ने, ठीक है ना, मोहम्मद अली जिन्ना ने खिलाफत आंदोलन के दौरान। ठीक है, चलिए देखिए लाला लाजपत राय ने प्रथम विश्व युद्ध के समय किस देश की यात्रा किया था? लाला लाजपत राय ने शेरे पंजाब के नाम से इनको जाना जाता है, बताइए। साइमन कमीशन का इन्होंने विरोध किया था, आपको पता है। फ्रेंड्स इन्होंने जो है आपका अमेरिका की यात्रा किया था और ये All India Trade Union Congress के ये प्रथम अध्यक्ष भी रहे थे। ठीक है, तो इस चीज़ को आप याद रखिएगा, राइट आंसर अमेरिका हो जाएगा। अंकिया नामक नाटक शैली का विकास किसने किया था? अंकिया नामक नाटक शैली का विकास जो है किसने किया था? तो फ्रेंड्स ये किया था शंकर देव ने, ठीक है ना। शंकर देव को असम का चैतन्य इनको कहा जाता है, ठीक है ना, और ये एक वैष्णव संत थे, ठीक है। तो यहाँ पर शंकर देव। देखिए निम्न में से कौन अष्टछाप के प्रवर्तक माने जाते हैं? अष्टछाप के प्रवर्तक कौन माने जाते हैं? तो देखिए महाप्रभु श्री वल्लभाचार्य, महाप्रभु श्री वल्लभाचार्य और इनके पुत्र हैं, इनका नाम है विठ्ठलनाथ। यहाँ मैं लिख देता हूँ विठ्ठलनाथ।
विट्ठलनाथ, ठीक है ना। तो दोनों का नाम याद रखना है, वल्लभाचार्य और इनके पुत्र विट्ठलनाथ, ये दोनों थे, ठीक है ना। और 1565 में जो है अष्टछाप की स्थापना हुई थी 1565 में, ये भी आप याद रखिए। तो यहाँ वल्लभाचार्य दिया गया, लेकिन विट्ठलनाथ का भी नाम आपको याद रखना है, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि मामलुक वंश की नींव किसने रखे थे। मामलुक वंश की नींव जो है किसने रखे थे? मामलुक वंश यानी कि गुलाम वंश, ठीक है, स्लेव डायनेस्टी कुतुबुद्दीन ऐबक ने रखा था। 1206 में इसने गुलाम वंश यानी कि मामलुक वंश की स्थापना किया था। और कुतुबुद्दीन कुतुबुद्दीन ऐबक को लाख बख्श भी कहा जाता है, यानी कि लाखों का दान करने वाला, ठीक है, लाख बख्श भी इसको कहा जाता है। कुतुब मीनार की नींव इसी ने रखवाया था, तो यहाँ पर देखिए कुतुबुद्दीन ऐबक राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और इसकी मृत्यु जो है चौगान खेलते समय घोड़े से हो गई थी और इसका इसको दफनाया गया था कहाँ पर? लाहौर में, ठीक है। चलिए, चीनी का मूल्य पंद्रह प्रतिशत बढ़ जाता है। चीनी की खपत में कितने प्रतिशत की कमी करनी चाहिए कि चीनी की खरीद पर होने वाले खर्च समान रहे? दशमलव के दो स्थान तक शुद्ध मान ज्ञात करना है। ये सब क्वेश्चन आप पहले से भी बना चुके हैं। आप देख सकते हैं कि सौ रुपया है तो पंद्रह प्रतिशत बढ़ जाता है, यानी कि एक सौ पंद्रह रुपया हो जाता है। अंतर कितना है? पंद्रह रुपया। अब देखिए अंतर पंद्रह रुपया हुआ है, बढ़ा हुआ मूल्य कितना है? बढ़ा हुआ मूल्य बताइए फटाफट, बढ़ा हुआ मूल्य कितना हो गया? एक सौ पंद्रह रुपया, ठीक है, गुना सौ, सिंपल सा आप निकाल लीजिएगा, ठीक है। या फिर एक और तरीका है यहाँ पर, देखिए प्रतिशत प्लस सौ प्लस प्रतिशत गुना सौ, तो प्रतिशत कितना है क्वेश्चन में देखिए पंद्रह प्रतिशत, सौ प्लस प्रतिशत यानी कि सौ प्लस प्रतिशत सौ प्लस पंद्रह एक सौ पंद्रह गुना सौ, सॉल्व कर दीजिए, आंसर इसका निकल के आ जाएगा, ठीक है। आंसर आएगा तेरह दशमलव जीरो चार प्रतिशत। चलिए फ्रेंड्स हिंट्स मैं दे देता हूँ, आप लोग बनाइएगा। यहाँ पर देखिएगा अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि यदि n को 16 से भाग देने पर 14 शेष बचता है तो 4n को 16 से भाग देने पर कितना शेष प्राप्त होगा, बताइए। देखिए भाज्य बराबर भाज्य गुना भागफल जोड़ शेष होता है, ये चीज़ आप जानते हैं ना। भाज्य बराबर क्या होता है? भाज्य बराबर भाजक गुना भागफल जोड़ शेष होता है, ठीक है, ये चीज़ आप जानते हैं। अब यहाँ पर देखिएगा कि प्रश्न में कह रहा है कि सोलह, सोलह से भाग देने पर, ठीक है ना, चौदह शेष बनता है, यानी कि चौदह शेष बचता है, भागफल एक, ठीक है। अब इसको आसानी से आप निकाल दीजिएगा, सोलह गुना एक सोलह हो जाएगा और चौदह ये कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा। एन इक्वल टू कितना निकल के आया, यानी कि भाज्य कितना निकल के आया, तीस निकल के आया।
अब यहाँ पर चार एन करा है तो चार एन कर दीजिए, तो फिर इधर कितना हो जाएगा, चार इधर भी तो करिएगा ना, तो तीस गुना चार एक सौ बीस हो जाएगा, ठीक है ना। अब देखिए बीस हो जाएगा, चार एन कितना हो गया, एक सौ बीस हो गया, ठीक है, बड़ा ही सिंपल है। तो एक सौ बीस को अब आप चार से भाग कर, सोलह से भाग कर दीजिएगा, सोलह से भाग देने पर तो आपका निकल के आ जाएगा ना, आठ प्राप्त होगा, करके देख लीजिएगा, ठीक है। तीन और पाँच के बीच तृतीय समानुपाती, तृतीय समानुपाती क्या होता है, बी स्क्वायर बटा ए आपने पढ़ा होगा। तो यहाँ पर देखिए बी कितना है, बी कितना है, बी आपका पाँच है, ये ए है और ये बी है, ठीक है। तो बी स्क्वायर बटा ए होता है, तो बी कितना है, पाँच है, तो पाँच के स्क्वायर बटा ए कितना है, तो तीन, तो पचा पच्चीस बटा तीन, ठीक है। तो ऑप्शन ए में आप देख सकते हैं पच्चीस बटा तीन, क्लियर ना। चलिए अब कह रहा है कि आर प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर से पी पर टी वर्षों का मिश्रधन क्या होगा, ठीक है। तो बताइए राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, ये फॉर्मूला आपको दे दिया गया है, बताइए राइट आंसर। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर इसका B right answer, P into one plus R T बटा सौ होता है। चलिए एक घंटे का एक मिनट बारह सेकंड कितना प्रतिशत होगा, एक घंटे का एक मिनट बारह सेकंड का कितना होगा। चलिए एक घंटे में कुल साठ मिनट होते हैं, साठ मिनट में साठ सेकंड होते हैं, ठीक है। एक मिनट बारह सेकंड में कितना होगा, एक मिनट में मैंने बताया कितना सेकंड होता है, यानी कि एक मिनट में बताइए एक मिनट और बारह सेकंड, एक मिनट में साठ सेकंड और बारह सेकंड ये हो गया, तो टोटल बहत्तर सेकंड हो गया। तो बहत्तर और करें कि एक घंटे का, तो एक घंटा कितना होता है, छत्तीस सौ सेकंड होता है, गुना सौ, इसको निकाल लीजिएगा, ये छत्तीस सौ होगा, ठीक है, गुना सौ निकल के आ जाएगा ना, कितना ईजी है, दो परसेंट राइट आंसर हो जाएगा, दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, छत्तीस दूना बहत्तर हो जाएगा। चलिए उसके बाद देखिएगा कि दो और बाईस के बीच सभी विषम पूर्णांकों का औसत, दो और बाईस के बीच विषम पूर्णांक आप आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर इसका कितना हो जाएगा, निकालिएगा, इसका करेक्ट आंसर ट्वेल्व होगा, ठीक है ना, ट्वेल्व। देखिए अठारह सौ रुपये की प्रति साल, प्रति तीन साल चार महीने में, ठीक है ना, ये सब आप निकालते रहिएगा, मैं आपको आंसर बता देता हूँ, इसका राइट आंसर छः प्रतिशत हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसका भी मैं आंसर बता देता हूँ, पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिलेगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सोलह वर्ष, नाइन्टी फाइव का देख लीजिए, आपका हो जाएगा माइनस तेईस दशमलव छः, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिए विश्व शतरंज चैंपियनशिप मैग्नस कार्लसन को हराने वाले सबसे युवा खिलाड़ी कौन। चलिए बताइए विश्व शतरंज चैंपियन में मैग्नस कार्लसन को, ठीक है ना, मैग्नस कार्लसन को हराने वाले सबसे युवा खिलाड़ी कौन बने हैं, तो फ्रेंड्स ये डी गुकेश बने हैं, ठीक है ना। और देखिए अभी आपसे एक प्रश्न बनेगा कि भारत के पचासवें ग्रैंड मास्टर कौन है, तो सबसे नवीनतम अभी मैं बता रहा हूँ, उनका नाम है पी श्याम निखिल। आप पी श्याम निखिल का नाम याद रखिएगा, पी श्याम निखिल, ठीक है ना, श्याम निखिल ये सबसे नवीनतम यानी कि पचासवें भारत के ग्रैंड मास्टर हैं। चलिए उसके बाद देखिए अमेरिका की टेनिस खिलाड़ी हैं सेरेना विलियम्स ने टेनिस से संन्यास लेने की घोषणा की। अपने करियर में उन्होंने कुल कितने एकल ग्रैंड स्लैम का खिताब जीता था, बताइए राइट आंसर क्या होगा? तो उन्होंने तेईस ग्रैंड स्लैम जीते हैं, ठीक है। चलिए पहला विश्व बौद्धिक शिखर सम्मेलन अप्रैल 2023 में कहाँ संपन्न हुआ था? क्योंकि पहला था तो ये नई दिल्ली में हुआ था, ठीक है, नई Delhi. Option number A right answer हो जाएगा। हर साल जो है नेशनल स्पेस डे कब मनाया जाता है? तो स्पेस डे जो है ये, ये मनाया जाता है तेईस अगस्त को, क्योंकि तेईस अगस्त 2023 को, तेईस अगस्त 2023 को चंद्रयान थ्री चंद्रमा पर सफल लैंडिंग हुई थी, ठीक है ना, तेईस अगस्त के दिन। चंद्रमा पर सॉफ्ट लैंडिंग हासिल करने वाला भारत कौन सा देश बना है बताइए? तो भारत जो है आपका ये बना है चौथा देश, ठीक है, चौथा देश, और चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला दुनिया का पहला देश बना है। ये पॉइंट आप ध्यान रखिएगा। आप सभी लोग अपना स्कोर बताइए, सेशन को लाइक कर दीजिए और फ्रेंड्स इसको शेयर कर।